हाय एवरीवन, आपको बता दें कि Fortis Healthcare के शेयर्स में ओवर 18.5% की गिरावट देखने को मिली है और ये तब हुआ है जब सुप्रीम कोर्ट ने Fortis के लिए कंटिन्यूएशन ऑफ स्टे का ऑर्डर दिया on IHH healthcare open offer और साथ ही शेयर सेल पर फॉरेंसिक ऑडिट का भी ऑर्डर दिया। Daiichi Sankyo ने कोर्ट को Fortis एंड IHH के बीच की डील को रोकने की अपील की थी। वहीं मलविंदर सिंह और शिविंदर सिंह जो Fortis को रन करते थे, इन्हें दाइची द्वारा सू किया गया है to pay an arbitration award worth rupees 3600 crore. आपको बता दें कि 2018 में मलेशियन कंपनी IHH Healthcare ने 1.1 बिलियन डॉलर पे किया था for a 31% stake in Fortis. वहीं दाइची को प्रॉब्लम थी with the sale of pledge shares in Fortis, क्योंकि उन्होंने कहा कि it had rights to the shares. फिलहाल के लिए इतना ही। स्टॉक से रिलेटेड और भी अपडेट्स के लिए 5paisa को जरूर फॉलो करें।